एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है current affairs 4 अक्टूबर 2023 का। ये 69 बीपीएससी पीटी के आधारित प्रश्न पत्र पर ये current affairs तैयार किया गया है। चलिए आपको पढ़ने में बहुत मजा आएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब और एक लाइक कर लेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं आज के current affairs का। सोलहवां ब्रिक्स समिट 2024 में कहाँ होगा? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कजान रूस, दूसरा है बीजिंग चीन, तीसरा है न्यू दिल्ली भारत, चौथा है जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर कजान रूस में होगा। अब ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा पर डायरेक्ट तो बीपीएससी पूछती नहीं है, तो आइए देखते हैं बीपीएससी कैसे क्वेश्चन एराइज करेगी। क्वेश्चन कहाँ से एराइज होता है मैं समझाता हूँ। तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो स्टेटमेंट वाला आपका पूछता है यहीं से क्वेश्चन बनता है। कैसे बनेगा? तो ब्रिक्स पूरी दुनिया का बयालीस परसेंट जनसंख्या रखता है, ब्रिक्स पूरी दुनिया का तेईस परसेंट जीडीपी रखता है। जैसे कि इस बार 69 बीपीएससी में जी ट्वेंटी के संदर्भ में पूछा गया था, तीन स्टेटमेंट था और आप देखे ही होंगे। तो इसी प्रकार से ब्रिक्स के बारे में भी पूछा जा सकता है। तीसरा पॉइंट है ब्रिक्स पूरी दुनिया में तीस परसेंट के क्षेत्रफल को अपने में शामिल किए हैं। ब्रिक्स में सबसे ज़्यादा जीडीपी वाला देश उन्नीस दशमलव तीन सौ चौहत्तर बिलियन के साथ चाइना है। वहीं भारत की जीडीपी तीन दशमलव सात तीन सात बिलियन है। और एसबीआई का कहना है कि हम सब जो है पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी जो है, मतलब पाँचवें नंबर की अर्थव्यवस्था से तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था जो है वो 2027 तक बन जाएंगे, ये एसबीआई का कहना है। नेक्स्ट है कि जब ये ब्रिक्स शुरू हुआ होगा तो ब्रिक्स पहले ब्रिक्स नहीं था, साउथ अफ्रीका के शामिल होने से ये ब्रिक्स बना है, पहले था ब्रिक। तो पहला जो बैठक है वो कब हुआ था? 16 जून 2009 रूस के यकेतेरिनबर्ग में पहली बैठक Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राजील के थे, दिमित्री मेदवेदेव ये रूस के थे, मनमोहन सिंह ये भारत के थे और हु जियांतो ये चाइना के थे। इनके द्वारा पहला सबमिट किया गया था। कब किया गया था? तो 16 जून 2009 रूस के यकेतेरिनबर्ग में। तो इतना आपको याद रखना पड़ेगा, तभी आप 69 बीपीएससी से सीख करके 70 बीपीएससी में आप अच्छा कर पाएंगे, क्योंकि स्टेटमेंट वाला सवाल का संख्या इस बार 80 था, अगली बार ये 100 के आसपास रहने का अनुमान है, तो ऐसा क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो मैं इसलिए डिटेल में आप सबको current affairs करा रहा हूँ। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये इसके संदर्भ में देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है। 11 अगस्त 2023 को लूना 25 का प्रक्षेपण किया गया। सोयूज 2.1 बी रॉकेट, ये रॉकेट का नाम आपको याद रहना चाहिए। सोयूज 2.1 बी रॉकेट के जरिए रूस के वोस्तोनी कॉस्मोड्रोम से लूना ग्लोब मिशन के तहत यह प्रक्षेपण विफल रहा। आपको पता है रूस द्वारा जो ये प्रक्षेपण किया गया था ये लैंडिंग 21 अगस्त को होने वाला था, लेकिन ये लैंडिंग नहीं हो पाया और 23 अगस्त को भारत पहला देश बना जो कि दक्षिण चांद पे पहुंच गया, चांद के दक्षिणी क्षेत्र पे पहुंच गया।
रूस अगर 21 अगस्त को लैंड कर जाता तो रूस पहला देश बनता जो कि साउथ पोल पे पहुंचता। रूस की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम नहीं भूलेंगे क्योंकि इन्होंने हाल ही में लूना 25 मिशन किया है। तो रूस की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम रॉसकॉस्मोस है। सैंतालीस वर्ष के अंतराल के बाद चंद्रमा लैंडिंग के लिए कोई रूसी मिशन लॉन्च किया गया था। लूना 24 18 अगस्त 1976 को चंद्रमा की सतह पर उतरा था और ये रूस ने नहीं किया था, सोवियत संघ ने किया था। अगर आपको सोवियत संघ के बारे में जानना है तो कमेंट कीजिए, मैं आपको पढ़ा दूंगा कितने देश थे और क्यों विघटित हुआ, सब कुछ मैं बताऊंगा। लेकिन अब एक और इंपॉर्टेंट बात है कि भारत ने अपना चंद्रयान तीन मिशन 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया था, जो कि सफल रहा। आपको पता है 23 अगस्त 2023 को हम सब शाम के छह बज के चार मिनट पे हमारा जो विक्रम लैंडर है और वो लैंड कर गया सॉफ्ट लैंडिंग चांद के दक्षिणी क्षेत्र पे। तो ये आपको याद रखना है। Luna 25 related to Russia, Russia की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम रॉसकॉस्मोस है। ये काफी बार एग्जाम में आ चुका है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। एकल जन्म प्रमाण के लिए जन्म एवं मृत्यु पंजीकरण संशोधन विधेयक अधिनियम 2023 को दोनों सदनों में अगस्त 2023 में पारित किया गया। यह किस वर्ष के जन्म और मृत्यु पंजीकरण अधिनियम में संशोधन करेगा? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 1970, दूसरा उन्नीस तीसरा उन्नीस सौ उनहत्तर और चौथा उन्नीस सौ पैंसठ। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर। अब ये क्या है, ये कौन सा टॉपिक है, मैं आपको बताता हूँ। 1969 में यह अधिनियम लाया गया था। यह पहला अवसर है जब इस अधिनियम में संशोधन किया गया है। एक्चुअल में ये इसमें संशोधन करने क्यों किया गया है, इसके पीछे कारण है कि बहुत सारे लोग जन्म प्रमाण पत्र चेंज करवा लेते हैं। अगर ज़्यादा उम्र हो जाता है तो वापस से फिर से एग्जाम देने के लिए या फिर किसी भी चीज़ में सरकारी संस्था में लाभ उठाने के दृष्टि से दोबारा से जन्म प्रमाण पत्र बना लिया जाता है, जिससे काफ़ी भ्रष्टाचार बढ़ता है। तो इस कारण से इसमें संशोधन किया गया है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें पहली बार संशोधन किया गया है। 12 अगस्त 2023 को राष्ट्रपति द्वारा अनुमोदन प्राप्त हो गया, मतलब राष्ट्रपति ने सिग्नेचर कर दिया। अब मैं बताता हूं कि यह संशोधन से क्या होगा। संशोधित कानून के तहत राज्य को जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करने के लिए रजिस्ट्रार जनरल ऑफ ऑफिस द्वारा संचालित नागरिक पंजीकरण प्रणाली का उपयोग करना होगा, ये याद रखेंगे। इसके अलावा संशोधित अधिनियम के प्रभावी होने के बाद शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश, ड्राइविंग लाइसेंस, नियुक्तियां व मतदाता सूची में नाम लाने आदि मामलों में एक ही जन्म प्रमाण पत्र को प्रमाणिक दस्तावेज के रूप में प्रस्तुत किया जा सकेगा। इतनी बात इसमें है। Next question, question number four, Bihar में जाति आधारित सर्वेक्षण का पहला चरण की शुरुआत कब हुई थी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 10 जनवरी 2023, दूसरा है 15 फरवरी 2023, तीसरा है 16 जनवरी 2023 और चौथा है 7 जनवरी 2023। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौथा का चौथा नंबर 7 जनवरी 2023। इस टॉपिक के ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, फिलहाल आप जान लीजिए। बिहार में जाति आधारित जनगणना की जिम्मेदारी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को सौंपी गई थी, ये नाम आप याद रखेंगे।
तो हाल ही में 1 अगस्त 2023 को इस जाति आधारित जनगणना व आर्थिक सर्वेक्षण को हरी झंडी दिखाते हुए हाई कोर्ट ने आधा दर्जन याचिकाओं को उच्च न्यायालय से खारिज कर दिया। कुछ लोगों ने याचिका दायर की थी कि जाति गणना नहीं होना चाहिए बिहार में, तो उसके एवज में हाई कोर्ट ने बोला कि होना चाहिए और ये जाति आधारित जो जनगणना है ये पूरा भी हो गया। बगल में आप डाटा देख सकते हैं। तो ये डाटा के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि अभी इधर ही हुआ है, दो तीन दिन हुआ है इसका रिपोर्ट आए हुए, तो मैं इसके ऊपर अच्छे से डिटेल में बताऊंगा और क्या क्वेश्चन एराइज हो सकते हैं आपके एग्जाम में, इसके ऊपर हम सब चर्चा करेंगे। फिलहाल एक नज़र आप डाल लें तो पिछड़ा वर्ग की आंकड़े जो है वो लगभग 27 परसेंट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग 36 परसेंट, अनुसूचित जाति 19 परसेंट के आसपास है, अनुसूचित जनजाति एक दशमलव लगभग दो परसेंट के आसपास है और अनारक्षित कितना है पंद्रह परसेंट। इसका कुछ डाटा है, मैं इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाऊंगा। आपको दो तीन इसमें याद रखना है कि पहला शुरुआत हुआ था सात जनवरी 2023 को, किसको जिम्मेदारी सौंपी गई थी, जो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बस ये दोनों आपको इसमें याद रखना है, बाकी इसका अलग से वीडियो जरूर आपको मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जामिनेशन के लिए। पांचवा है, चुनाव आयुक्त की चयन हेतु जो चुनाव आयोग का चयन किया जाता है, चुनाव आयुक्त का चयन किया जाता है हेतु समिति में मुख्य न्यायाधीश के स्थान पर किसे शामिल करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर राज्य मंत्री, दूसरा कैबिनेट मंत्री, तीसरा मुख्यमंत्री और चौथा राष्ट्रपति। पांचवा का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर कैबिनेट मंत्री। आइए इस स्टोरी को समझते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक समझने का प्रयास करेंगे। एक्चुअल में क्या हुआ था, इस मुद्दे पर संसद की ओर से कोई कानून नहीं बन जाता है तब तक नियुक्तियां प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता तथा देश के मुख्य न्यायाधीश की सदस्यता वाली तीन समिति के सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा किए जाने को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कहा गया। देखिए एक्चुअल में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यह कहना था कि जो चुनाव आयुक्त का चयन होता है, जो चुनाव कराएगा, ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त हो या उसके उनके साथ दो और चुनाव आयुक्त का चयन होता है, तो उनका जो चयन होगा वो कौन लोग करेंगे, प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता जो अधीर रंजन चौधरी जी हैं और मुख्य न्यायाधीश। लेकिन सरकार का कहना था कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश इसमें शामिल नहीं होंगे क्योंकि न्यायालय में जो सिस्टम है न्यायाधीश का चयन सरकार नहीं करती है और सरकार के एवज में क्यों करेंगे न्यायाधीश, ये सरकार का कहना था। तो इसके लिए उन्होंने राष्ट्रपति महोदय द्वारा कहा गया कि इन तीनों को प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष के नेता और मुख्य न्यायाधीश तब तक रह सकते हैं, तब तक चयन कर सकते हैं जब तक संसद में कोई कानून पारित ना हो जाए। तो इसी के एवज में फिर से कानून लाया गया। अब उस कानून का क्या नाम था, मुख्य चुनाव आयुक्त व अन्य चुनाव आयुक्त सेवा की नियुक्ति शर्त व कार्यकाल विधायक 2023। इस विधेयक को विधि मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने राज्यसभा में प्रस्तुत किया। इसके अनुसार भविष्य में मुख्य चुनाव आयुक्त व चुनाव आयुक्त का चयन कौन कौन करेगा? तो प्रधानमंत्री के अध्यक्षता वाले तीन सदस्यीय पैनल द्वारा, जिसमें प्रधानमंत्री के अतिरिक्त लोकसभा में विपक्ष के नेता तथा प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री शामिल होगा। यानी जो कैबिनेट मंत्री है वो किसके स्थान पे आ गया? वो आ गया सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के स्थान पे आ गया। अब जो आगे में चुनाव आयोग द्वारा चुनाव आयुक्त का चयन किया जाएगा उसमें कौन कौन शामिल होंगे? प्राइम मिनिस्टर, लोकसभा में विपक्ष के नेता जिसको अपोजिशन ऑफ लीडर बोलते हैं, और प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री। ये कौन सा विधेयक था? तो मुख्य चुनाव आयुक्त व अन्य चुनाव आयुक्त विधायक 2023। बस इतना आपको याद रखना है। तो ये पूरा मांजरा था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर होगा सिक्स। किस देश द्वारा नरेंद्र मोदी को उस देश का सर्वोच्च सम्मान the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मिस्र, दूसरा ग्रीस, तीसरा अमेरिका और चौथा भूटान। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा छह का दूसरा नंबर ग्रीस। ग्रीस की राजधानी एथेंस है, ये भी याद रखेंगे। आइए जानते हैं इनके बारे में। आइए जानते हैं इसके बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं। मोदी से पहले उन्नीस सौ तिरासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने ग्रीस की यात्रा की थी, यानी लगभग 40 वर्षों के बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा ग्रीस की यात्रा किया गया है। एथेंस में राष्ट्रपति कटरीना साकाला रापुलू ने ग्रीस का सर्वोच्च सम्मान the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया। अब ग्रीस चूंकि चर्चा में आए तो ग्रीस से रिलेटेड कुछ ज्योग्राफी के क्वेश्चन बनते हैं। तो ग्रीस की सीमा चार देश अल्बानिया, बुल्गारिया, मैसेडोनिया और तुर्की से लगती है, जिसको अब तुर्की बोला जाता है, ऑफिशियल नाम तुर्की है। तो इतना चार चार फैक्ट्स आप याद रखेंगे, मैप बगल में है, उससे आप अनुमान लगा लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। हाल ही में प्रधानमंत्री जनधन योजना की नौ वर्ष की अवधि पूरी हो चुकी है, इस योजना की शुरुआत कब हुई थी? आपके आंसर है फर्स्ट नंबर, सॉरी ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 25 अगस्त 2015, दूसरा है 30 अगस्त 2016, तीसरा है 28 अगस्त 2014 और चौथा है 15 अगस्त 2014। तो सात का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर 28 अगस्त 2014। आइए जानते हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में, क्योंकि इससे बीपीएससी या किसी भी अन्य एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। जो भी 70 बीपीएससी देंगे या आगे बड़ा एग्जाम देंगे पीसीएस का, उनके लिए ऐसे ही मैं current affairs पढ़ाऊंगा। और बाकी जो नॉर्मल एग्जाम देते हैं बिहार पुलिस वगैरह की, तो वो बस फैक्ट्स याद कर लें। बाकी बीपीएससी वाला ये पूरा देखेंगे, ये सब, ये जितना भी चार्ट आ रहा है इसमें देखेंगे। देखिए अभी तक इस जनधन खाते में खाताओं की संख्या पचास दशमलव जीरो एक करोड़ हो गई है। इसमें से तैंतीस दशमलव चालीस लो चालीस करोड़ जो कि सड़सठ परसेंट है खाते ग्रामीण और अर्ध सरकारी क्षेत्रों में खोले गए हैं, जबकि सोलह दशमलव इकसठ करोड़ यानी तैंतीस परसेंट खाते शहरी क्षेत्र में खोले गए हैं। इन खातों में यानी जनधन अकाउंट में छप्पन प्रतिशत खाते महिलाओं के हैं। इन खातों में जमा राशि की बात करें तो 2.03 लाख करोड़ से अधिक है। इस बैंक खाते में औसत बैलेंस चार हजार छिहत्तर रुपीस था।
वित्त मंत्रालय के अनुसार अगस्त 2023 में 50 करोड़ इस खाते में से 5.5 करोड़ से अधिक बैंक खातों को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण का लाभ मिल रहा है। अब आते हैं कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में और भी कुछ पूछ ले तो प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत खाते में न्यूनतम बैलेंस की कोई आवश्यकता नहीं होती है, आप जीरो बैलेंस से भी शुरू कर सकते हैं। अब ये क्या आपको सुविधा देती है, तो दो लाख से अधिक दुर्घटना बीमा, इसके अलावा दस हजार रुपये तक ओवरड्राफ्ट की भी सुविधा आपको इसमें प्रदान की जाती है। तो ऊपर वाला फैक्ट्स current affairs की दृष्टि से, नीचे वाला स्टैटिक्स की दृष्टि से, ठीक है। तो ये दोनों फैक्ट्स जब आप पढ़ेंगे तो आपका current affairs कितना भी डिफिकल्ट पूछ दे, आपका छूटने का चांस न्यूनतम रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां नंबर, बुडापेस्ट में, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है, इतना जान लीजिए। बुडापेस्ट में आयोजित विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मीराबाई चानू, दूसरा योगेश्वर दत्त, तीसरा विराट कोहली और चौथा नीरज चोपड़ा। तो इस आदमी को अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको जानना चाहिए, क्योंकि इन्होंने बहुत भारत का नाम ऊंचा किया है और इन्होंने स्वर्ण पदक का जो बोलते हैं ना, स्वर्ण पदक आ नहीं रहा था, तो इन्होंने अकेले ही बहुत सारे स्वर्ण पदक अलग-अलग खेलों में लेते आए। मतलब खेल तो ये जेवलिन थ्रो करते हैं, पर अलग-अलग जो स्पोर्ट्स के टूर्नामेंट हुए हैं उनमें बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और स्वर्ण पदक अपने नाम किए। तो इनका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का आठ का चौथा नंबर नीरज चोपड़ा। इन्होंने बुडापेस्ट में अठासी दशमलव सत्रह मीटर भाला फेंका था और वैसे इनका हाईएस्ट इससे भी ज्यादा है, तो आठ का हो जाएगा चार नंबर। आइए जानते हैं इस विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के बारे में। ये विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 पदक तालिका को देखते हैं। तो फर्स्ट है अमेरिका, इसमें प्रथम स्थान अमेरिका का है जिसमें 12 स्वर्ण, 8 रजत और 9 कांस्य पदक है, कुल 29 पदक। दूसरा कनाडा का स्थान है, 4 स्वर्ण, 2 रजत, कुल 6 पदक। भारत का स्थान मात्र 18वां रहा, क्योंकि भारत ने एकमात्र स्वर्ण पदक जीता जिनका नाम नीरज चोपड़ा है। तो कुल पदक की संख्या 1, भारत का स्थान 18। उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने पहली बार विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भाग लिया था। हाल ही के वर्षों में जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा ने साल 2022 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप यूजीन में सिर्फ रजत पदक जीता था, बाकी सब जगह स्वर्ण पदक उन्होंने अपने नाम किया है। तो ऐसा क्वेश्चन एराइज कर सकता है, क्योंकि रजत पदक ही सिर्फ एक ही जगह जीता और बाकी सारा जगह स्वर्ण पदक। तो आपसे पूछ देगा निम्नलिखित में से किस, किस चैंपियनशिप में नीरज चोपड़ा द्वारा स्वर्ण पदक नहीं जीता गया था, तो आपको ये याद रहना चाहिए विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप यूजीन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इतना आपको लिखना नहीं है, current affairs जब आप करेंगे इसका मैं पीडीएफ शेयर कर देता हूं telegram channel पे, आप वहां से डाउनलोड करके आराम से हार्ड कॉपी निकाल लें और वीडियो को देख लें, बस इतना ही आपको करना है। 9 नंबर है, हाल ही में कहां आयोजित 31 अगस्त 2023 से प्रारंभ बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास ब्राइट स्टार 2023 में पहली बार भारत ने भागीदारी ली। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मिस्र, दूसरा अमेरिका, तीसरा ब्रिटेन और चौथा कतर। तो 9 का सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर मिस्र। मिस्र की राजधानी कैरियो या काहिरा होता है, इतना याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बारे में। अभी मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी गणतंत्र दिवस में हमारे मुख्य अतिथि थे, ये भी याद रखिएगा। 14 सितंबर 2023 तक चलने वाले संयुक्त अभ्यास में अमेरिका, सऊदी अरब, कतर, भारत व ग्रीस सहित 34 देशों ने लगभग 8000 सैनिक कर्मी शामिल हुए। इस युद्ध में ब्राइट स्टार विश्व के सबसे बड़े एवं पुराने सैन्य अभ्यासों में से एक है। यह 1980 में शुरू हुआ था। यह संयुक्त अभ्यास मिस्र में दो दो वर्षों के अंतराल पर होता है। भारत में इसमें पहली बार भागीदारी की, इसलिए ये इंपॉर्टेंट current affairs बन सकता है। चलिए आज के current affairs यानी 4 अक्टूबर 2023 के current affairs का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर दसवां है, किस मतदाता जागरूकता हेतु राष्ट्रीय आइकॉन बनाया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर महेंद्र सिंह धोनी, दूसरा सचिन तेंदुलकर, तीसरा नीरज चोपड़ा और चौथा विराट कोहली। तो 10 का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर सचिन तेंदुलकर। बस आपको इतना याद रखना है। तो ये थे 4 अक्टूबर 2023 के current affairs. ऐसे ही हम सब डिटेल में current affairs करेंगे, क्योंकि 70 बीपीएससी में अगर आपको अच्छा करना है तो आपको इतना मेहनत तो करना पड़ेगा। आपको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप वीडियो देखकर समझ लें। इसके अलावा पीडीएफ मेरे telegram channel पे आपको मिल जाएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट DOWNLOAD कर सकेंगे। कोई भी पेड कोर्स वगैरह ये सब नहीं है, आप आराम से DOWNLOAD करके हार्ड कॉपी निकाल के आप याद कर सकते हैं। और बस वीडियो देख लें पूरा लास्ट तक, समझ लें क्या कहता है, ये समझ ही आपको वहां पे काम देगा, क्योंकि 69 बीपीएससी में जिसका समझ बढ़िया था उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। जो फैक्ट्स बेस पे गए थे याद करके उनका बहुत हालत खराब हो गया होगा। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.